नमस्कार प्यारे साथियों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और देखिए साथियों, हम आपको deled 4th semester के लिए मैथ करा रहे थे, जिसमें आपका लास्ट चैप्टर ये चल रहा है और आपका जो पेपर है वो आपका पेपर होने वाला है 12 तारीख को। तो आप अच्छे तरीके से तैयारी करते रहिएगा और ये जो जितने भी वीडियोस इसके बाकी रह गए उनको मैं बहुत जल्द ही आपके अपलोड कर दूंगा और बहुत जल्दी इनको पब्लिश कर दूंगा, ताकि आप इनकी प्रैक्टिस कर पाओ और अच्छी तरीके से एग्जाम में जा कर के इनको सॉल्व कर पाओ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हों तो आप चैनल से ज़रूर से जुड़ जाइएगा। और कोई भी अगर आपको क्वेश्चन का सॉल्यूशन आपको समझ में नहीं आता है या किसी भी क्वेश्चन का आप सॉल्यूशन नहीं कर पाते हो तो आप हमारे चैनल पर देख सकते हो, क्योंकि इसकी पूरी जो पवन की बुक है उसका मैंने सॉल्यूशन यहाँ पे किया हुआ है ए टू जेड। तो आप कोई भी देख सकते हो, सब कुछ मैंने सब कुछ क्वेश्चनों का एक एक क्वेश्चन का मैंने सॉल्यूशन किया हुआ है, तो सब कुछ आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप वीडियो में अंत तक बने रहिएगा ताकि हम प्रमेय 2 को आपको अच्छे से समझा सकें। तो देखिए साथियों, आप स्क्रीन पे देख सकते हो ये प्रमेय नंबर 2 है आपकी। और प्रमेय नंबर 2 में सिद्ध करने के लिए क्या कहा है कि यदि किसी चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोण आपके संपूरक हों, संपूरक का मतलब क्या हो गया, 180 अंश के दोनों दो एंगल मिला करके 180 अंश के होने चाहिए, उसी को हम संपूरक कोण बोलते हैं। तो चक्रीय चतुर्भुज जैसे मान लो इस तरीके से हमने एक वृत्त बनाया और वृत्त के अंदर हमने क्या करा, इसमें हमने 4 पॉइंट मान लिए इसी की परिधि पर। तो परिधि पर ही आपको पॉइंट्स मानने हैं, इतना याद रखना, परिधि से बाहर नहीं होने चाहिए। इन सभी पॉइंट्स को हमने मिला दिया आपस में, इन सभी पॉइंट्स को हमने आपस में मिला दिया इस तरीके से। तो ए बी सी और डी, ठीक है। तो ये जो चक्रीय चतुर्भुज बन गया यहाँ पे, तो इसने कहा हुआ है, जो दिया हुआ है उन्होंने कहा है कि यहाँ पर जो एंगल बी है, यानी आप देखेंगे यहाँ पे एंगल बी और यहाँ पर एंगल डी है, इन दोनों को मिलाकर कितना बनना है, तो ये 180 अंश का बन जाना। टू समकोण का मतलब कितना होता है, 180 अंश ही होता है टू समकोण का मतलब, ठीक है। इसका कलर चेंज कर लेता हूँ। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पर एंगल ये आपका ए वाला और एंगल सी वाला, इन दोनों को एंगल ए देखो यहाँ पे और एंगल सी देखो, क्योंकि इसके जो मध्य में लिखा होता है वही एंगल होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये भी 180 अंश का टू समकोण का मतलब 180 अंश इन्होंने दिया हुआ है। ये सब कुछ क्या करा है इन्होंने दे दिया है कि इसके जो आमने सामने कोण हैं वो कैसे हैं, संपूरक हैं, यानी 180 अंश के कोण हैं, ये दिया गया है। हमको सिद्ध क्या करना है, तो हमको सिद्ध करना है कि ये चक्रीय चतुर्भुज होगा या नहीं होगा। जब हमने इनके आमने सामने कोणों का योग 180 अंश दिया है तो ये चक्रीय चतुर्भुज बनेगा कि नहीं बनेगा, ये आपको बताना है, यही आपको सिद्ध करना है। तो चलिए चलते हैं। देखिए यहाँ पर जो <clears throat> देखिए यहाँ पे जो फिगर बनाए गए हैं उनको आप देख सकते हो। तो यहाँ पे देखिए एक सिद्ध क्या करना है कि ए बी सी डी एक चक्रीय चतुर्भुज है। अब रचना क्या करनी है, तो रचना में देखिए ए बी सी तीन बिंदुओं को हमने क्या माना, वृत्त की परिधि पर माना है। दोनों फिगर देखिए, तो ए बी सी, ये आपके कहाँ हैं? तो ये आपके परिधि पर हैं। और यहाँ पर आगे आप देखेंगे इसमें तो ए बी सी ये भी परिधि पर हैं, सब परिधि पर हैं। अब यहाँ पर देखिए आगे क्या कह रहा है, से होकर जाने वाले वृत्त, होकर जाने वाले वृत्त यदि बिंदु डी से होकर नहीं जाता है, कहाँ से नहीं जाता है? तो बिंदु डी से होकर नहीं जाता है, यानी जो बिंदु डी है वो इस परिधि पर नहीं मिलेगा आपको। तो ए डी, जो ए डी होगा वो दो भागों में, दो चित्र इसके संभव हो सकते हैं, या तो ये बाहर अंत होगा, अंदर होगा, या तो बाहर होगा। यानी या तो ये इंटीरियर होगा, जैसे मान लो कि इंटीरियर कहाँ है, यहाँ पे है, ये अंदर बना हुआ है डी पॉइंट, ठीक है, क्योंकि ये परिधि पर नहीं है। और यहाँ पर जो एक्सटीरियर है, यानी जो बाहर का है, वो आप यहाँ पे देख सकते हो, ये बाहर पॉइंट माना हुआ है, ये बाहर पॉइंट माना हुआ है हमने डी को। एक बार अंदर डी को पॉइंट मानना है और एक बार बाहर मानना है, तभी हम इसको सिद्ध करेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखते हैं बिंदु ई पर काटेगा, तो कहाँ पे काट रहा है, तो ई पर काटेगा जाकर। तो यहाँ पे इस तरीके से ए और इसको ले जाएंगे तो ये ई पे काट देगा, यहाँ पर ले जाएंगे तो ये एक ई तक जाएगा, ठीक है, तो ये ई पर काट देगा। अब इतना हो गया, तो रेखाखंड ई सी खींचिए। तो अब रेखाखंड कौन सा खींचना है, तो ई सी रेखाखंड खींच दिए। तो इस फिगर में देखेंगे तो ई और सी को खींच दिया, और यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर भी आप ई और सी को खींच देंगे, ये देखिए खींच दिया, ठीक है, इतना समझ में आ गया। रेखाखंड क्या होता है, तो लाइन सेगमेंट बोलते हैं इसको। यानी लाइन, अगर ये लाइन है आपकी, यानी ये रेखा है, तो रेखा का ही जो छोटा अंश होता है उसे रेखाखंड बोलते हैं। यानी इतना इतना काट लिया, इसकी फिक्स लेंथ होती है। तो ये आपका लाइन सेगमेंट हो गया जिसको हम रेखाखंड बोलते हैं। तो ये दूरी कैसी होगी, रेखा का छोटा सा भाग, जिसे हम बोलते हैं रेखा और खंड। खंड मीन्स होता है भाग, रेखा मीन्स होता है रेखा। तो रेखा का छोटा सा अंश हम काट लें तो उसे हम रेखाखंड बोलते हैं, ठीक है, आप समझ गए, इसे हम इंग्लिश में लाइन सेगमेंट बोलते हैं। अब ये चीज़ क्लियर हो गई, ये फिगर्स आपको समझ में आ गए किस तरीके से बने हुए हैं। तो अब हम इनसे ही प्रमेय को सिद्ध करेंगे, यानी हम इसे चक्रीय चतुर्भुज बनेगा या नहीं बनेगा ये हमको यहाँ पे सिद्ध करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पे, तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, थोड़ा इसे और बढ़ा लेते हैं, इतना बढ़ा लीजिए। अब देखिए यहाँ पे उपपत्ति में जो आप अगर देखेंगे तो उपपत्ति में देखिए तो यहाँ पे लिखा हुआ है नंबर वन पॉइंट चतुर्भुज ए बी सी डी ई, तो ए बी सी ई, तो ए ए ठीक है, A point, B point, C point और ई पॉइंट, ये एक चक्रीय चतुर्भुज, ठीक है। तो ये एक चक्रीय चतुर्भुज हमने ले लिया, ए बी सी और ई, ठीक है, यहाँ पे देख लिया। यहाँ पे देखेंगे तो ए बी, सॉरी यहाँ पे देखिए ए बी सी और ई, ये एक चक्रीय चतुर्भुज है, ठीक है। ये दोनों चक्रीय चतुर्भुज आपको दोनों फिगर में दिख रहे होंगे। तो यहाँ पर जो एंगल आपका ए बी सी हो जाएगा, यानी जो बी एंगल है आपका ये वाला, और एंगल ई है यानी ए सी ई, तो ए सी और ई, सॉरी हाँ ए ई सी, तो ए ई और सी, ठीक है, तो ए ई सी, तो ये वाला एंगल, इन दोनों को जोड़कर कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी अंश हो जाएगा, क्योंकि ये आमने सामने के कोण हैं और चक्रीय चतुर्भुज के बने हुए कोण हैं। तो यहाँ पे टू इंटू में नब्बे लिखोगे, नब्बे मतलब होता है समकोण, तो ये दोनों बना के एक सौ अस्सी अंश आपका बना देगा, ठीक है, ओके। यहाँ पर भी देखेंगे तो ये एंगल और ये एंगल आपके आमने सामने के एंगल हैं, तो दोनों एक सौ अस्सी अंश के बनेंगे, क्योंकि चक्रीय चतुर्भुज के जो सम्मुख कोण होते हैं वो एक सौ अस्सी अंश के होते हैं, या फिर आप इनको संपूरक कोण भी बोल सकते हो, क्योंकि इन दोनों को जोड़कर ही आपके एक सौ अस्सी अंश के एंगल बनते हैं। ओके, समझ में आ गया, आशा करते हैं आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखिए यहाँ पर दूसरा पॉइंट यहाँ पे समझिए, देखिए क्या कहा हुआ है, थोड़ा ऐसे मैं और थोड़ा ऊपर बढ़ाऊंगा, थोड़ा छोटा करके देखता हूँ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे पॉइंट देखिए यहाँ पे परं पॉइंट नंबर दो, परंतु, परंतु क्या, यानी ए बी सी, तो ए बी सी, ए बी और सी, यानी ये वाला जो एंगल है ए बी सी प्लस कोण में ए डी सी, तो ए और डी और सी, ये वाला एंगल अगर इसमें देखोगे तो ए बी सी ये एंगल हो जाएगा आपका, और ए डी सी ये वाला एंगल आपका हो जाएगा, ठीक है। तो अब ये देखिए यहाँ पर इन्होंने कहा हुआ है इन दोनों को जोड़ के टू समकोण हम मानते हैं, तो टू समकोण मानते हैं। ये टू समकोण तो होगा नहीं कैसे भी, क्योंकि देखिए ये इंटरनल बना हुआ है, तो ये चक्रीय चतुर्भुज है नहीं पहले तो, यानी अगर आप देखोगे ए बी सी और डी चक्रीय चतुर्भुज नहीं है, क्यों? क्योंकि इसके जो पॉइंट डी है ये परिधि पर नहीं है, और परिधि पे नहीं है तो एक चक्रीय चतुर्भुज नहीं है, तो नहीं है। और मान लेते हैं कि ऐसा है, मान लेते हैं कि चक्रीय चतुर्भुज की प्रॉपर्टी फॉलो करता है, तो यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर मैं आगे यहाँ पे सिद्ध करता चलूँ तो इन दोनों समीकरणों को आप सॉल्व कर लीजिए, समीकरण फर्स्ट और समीकरण सेकंड को, ठीक है। तो अगर इनमें सॉल्व करोगे तो यानी जो एंगल बना हुआ है A B, A B C plus angle A E और सी बराबर एक सौ अस्सी अंश, ठीक है। दूसरा लिखोगे यहाँ पे कोण ए बी सी प्लस कोण ए डी सी बराबर एक सौ अस्सी अंश, ठीक है। अब इनमें से घटा लो, ठीक है, घटा लोगे तो ये माइनस का हो जाएगा, ये भी माइनस का हो जाएगा, यहाँ नीचे सॉरी इसे मैं लाइन को पहले खींच दूँ, ये इस तरीके से, ठीक है, ये माइनस का हो जाएगा, ये माइनस का कर लेंगे तो ये कट जाएगा, यहाँ पे माइनस कर लेंगे तो ये भी इधर का उड़ जाएगा।
तो यहाँ पे देख सकते हो एक तो आ जाएगा आपका प्लस में, यानी ए ई सी प्लस में, बराबर में आपका ये जो माइनस का इधर है उधर जाके प्लस का बन जाएगा। या फिर यहाँ पे पहले लिख लो माइनस में आप, माइनस में ए और डी और सी, तो बराबर लिखो कितना, ज़ीरो, ज़ीरो लिखोगे बराबर में। तो ये जो माइनस वाला है उधर जाके भेज देंगे, तो ये दोनों कैसे हो जाएँगे, बराबर में प्लस के, मतलब बराबर में हो जाएँगे एक दूसरे के। तो यहाँ पे जो प्लस लगा हुआ है इसको हटाओ और यहाँ पे लिख लो ए ई सी बराबर A D C, A D C, ये दोनों कैसे आपस में बराबर होने चाहिए, ठीक है। एक दो तीन, देखिए यहाँ पे एक और दो से, तो ये दोनों आपस में कैसे हो जाएँगे, बराबर हो जाएँगे। परंतु ये संभव नहीं है, ये बराबर नहीं हो सकते, क्योंकि इसमें सी ई डी, जो सी ई डी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर देखिए सी ई डी, तो सी, सी देखिए, ई देखिए और डी देखिए, सी ई डी, तो सी ई और डी, सी ई डी, तो इसे इस पे मिला दो। सी ई डी एंगल जो है आपका, उसमें कह रहा है सी ई डी का अंतःकोण और, और दूसरा बहिष्कोण है। तो सी देखिए यहाँ पे आप अगर देखेंगे ये जो है इसका, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ये जो ई बना हुआ है, ई का ये कौन सा है, तो यहाँ पर जो आपको ई दिख रहा है, ई एंगल इसमें और उसमें देख लो जाके आप एंगल का, ठीक है, इसमें एंगल देख लो ई, तो यहाँ पर देखोगे तो ये यहाँ पर कैसा निकलेगा, तो इसका ये जो एंगल निकल के आएगा, ये यानी जो डी एंगल आपका दिख रहा है आपको, ये कैसा है एंगल, तो ये एंगल आपका कैसा है, यानी देखिए यहाँ पे ई जो एंगल है उसके लिए डी की बात करें तो यहाँ पर जो एंगल है वो एक आपका कैसा है, ए, मतलब बहिष्कोण है, बाहर का कोण है, और इधर से देखेंगे तो ये इंटीरियर एंगल में जाएगा, ठीक है। तो दोनों कैसे जाएँगे, एक बहिष्कोण पे जाएगा, एक, एक आपका मतलब बहिष्कोण है और एक आंतरिक कोण पे जाएगा। अब ये संभव नहीं हो सकता आपका, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये कब संभव हो सकता है इसका देखिए, ये संभव जब होगा जब ये जो पॉइंट आपने देखा, जैसे देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ए ई सी बराबर, सॉरी इसको थोड़ा छोटा कर लूँ मैं, हम्म ठीक है। देखो यहाँ पे इसको देखो, जैसे ए ई सी बराबर आपका ए डी सी, तो ए डी सी ये दोनों बराबर कब होंगे, ये तभी संभव होगा जब इसका जो डी और ई पॉइंट होगा संपाती होगा। संपाती का मतलब समझते हो क्या होता है, संपाती का मतलब होता है एक दूसरे के ऊपर होना, यानी यहाँ जो डी ई पॉइंट है और यहीं पे डी पॉइंट हो, यहाँ पे ई पॉइंट है यहीं पे डी पॉइंट हो, तब ये दोनों संभव हो सकते हैं, अन्यथा ये संभव नहीं होगा। यानी एंगल जो आपका ई है, एंगल जो ई है वो एंगल डी के बराबर तभी होगा जब एक दूसरे के ऊपर होंगे ये, तभी ये आपका बराबर हो सकता है, अन्यथा ये बराबर नहीं होगा। ठीक है, तो इसे हम आ, इसके ऊपर मानकर चलेंगे तभी ये चतुर्भुज आपका पॉसिबल है यहाँ पे। ठीक है, तो ये तभी चतुर्भुज आपका पॉसिबल है। तो देखिए यहाँ पे फिर हम कह सकते हैं यहाँ पे ये अतः चतुर्भुज ए बी सी डी एक कैसा हो जाएगा, चक्रीय चतुर्भुज हो जाएगा। जो ए बी सी डी बनाएंगे तब जब ये एक दूसरे के ऊपर होंगे तभी ये यहाँ पर यहाँ पे होगा, तभी ये आपका चक्रीय चतुर्भुज कहलाएगा, तभी बनेगा ये। ठीक है, तो इसे संपाती मानकर हमने इसे चक्रीय चतुर्भुज कह दिया है। ठीक है, तो ये हमने पूरी जो आपकी प्रमेय है उसको बहुत अच्छे से समझाने का प्रयास किया है। अभी भी कहीं भी आपको कोई भी थोड़ा सा भी डाउट रह गया है तो आप ज़रूर बताइएगा, और जो भी आपकी प्रॉब्लम है कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि हमको और अच्छे से मालूम पड़ पाए कि आपको समझ में आया या नहीं आया, क्या कौन सा पॉइंट आपको समझ में नहीं आया, क्या दिक्कत हुई, ज़रूर से बताइएगा। ओके, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.